Hey guys welcome back to my channel. तो आज मैं दिखाने वाली हूँ Mobile Video Recording tripod. आज जो छोटा सा ट्राइपॉड है आ, ये अच्छा है कि नहीं ये आगे आगे मैं बताती जाऊँगी। पहले मैं ये वीडियो मेकिंग किट कैसा है क्या है ये सब कुछ मैं बता दूँगी। इसमें क्या क्या चीज़ें हैं ये सब कुछ इसके बॉक्स में ही सब कुछ लगा हुआ है। इनके इनका जो यूज़र मैनुअल है ये नहीं आता है तो इसमें ही आता है। तो बॉक्स के अंदर क्या क्या है मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। तो अभी अभी आया था तो मैंने सोचा कि इसको खोल के देखूँ तो इसलिए वीडियो रिकॉर्डिंग भी ऑन किया। तो इसमें इतने सारी चीज़ें मिल मिले हैं। लाइट मिला है, ट्राइपॉड मिला है, माइक मिला है, फिर इसका एक केबल मिला है, फिर इसका जो हमारा फ़ोन रखने का Phone Holder होता है वो भी है। तो इतने सारी चीज़ें इसमें मिली है मुझे। तो ये है Phone Holder, लाइट, ये सब कुछ एक एक करके मैं निकाल रही हूँ एंड आपको दिखाती हूँ कि इसको असेंबल कैसा करना है। मुझे भी नहीं पता था पहले, तो फिर मैंने यूज़र मैनुअल देख के ही मुझे पता चला कि ये कैसा असेंबल करना है। तो यहाँ पे एक बटन है, ये देख सकते हो आप। ये बटन को प्रेस करने से ऊपर नीचे हो जाता है। ये देखो ऊपर जब मैंने प्रेस किया तब होता था और जब नहीं किया तो नहीं हुआ करता था। तो ये यहाँ पे लेफ़्ट एंड राइट दोनों साइड को हमें ओपन करना है। एंड ये देखो प्रेस करते ही नीचे आ गया। तो अब मैं इसको पूरी तरह से कैसे असेंबल करना है वो मैं दिखाती हूँ। अभी नीचे का तो ट्राइपॉड हो गया, अभी ऊपर का जो Phone Holder है उसको मैं कैसे लगाऊंगी ये भी दिखा रही हूँ। ये सेम स्क्रू के ऊपर लगाना है। नीचे का जो आ, एक टॉप है उसको पूरा घुमाना है तो टाइट हो जाएगा। एंड उसके बाद हम क्या करेंगे, ये बॉक्स पे देखेंगे, उसके बाद हम लगाएंगे लाइट। तो लाइट का कैसा होता है ये भी देख लीजिए। लाइट मुझे थोड़ा सा बड़ा लगा, अच्छा लगा लाइट। तो अगर आपको असेंबल नहीं हो रहा तो ये वीडियो जब आप देखेंगे तो आपको इसमें समझ पूरी तरह से समझ आ जाएगा कि कैसा लगाना है, आपको इसमें ही समझ आ जाएगा। तो आप देख सकते हो कि मैं कैसे लगा रही हूँ। सेम जैसे हमने नीचे किया था वैसे ही यहाँ पे ऊपर भी हमें टाइट करना है। ये देखो हिल नहीं रहा अभी। फिर उसके बाद ये इतना मोटा लाइट है एंड हमें इसमें बैटरी डालनी है, ट्रिपल बैटरी है। एंड ऊपर का जो बटन है वो ऑन ऑफ का बटन है। तो ये रही लाइट। एंड uh, अभी मैं इसको चला के दिखाती हूँ, लाइट्स ऑफ करके ऑन किया, ये देखो उस उससे थोड़ा ज़्यादा ब्राइट हो गया। एंड यहाँ पे तीन कलर आते हैं, मतलब लाइट लाइटर शेड होता है उसके उससे थोड़ा डार्कर एंड उससे थोड़ा डार्कर। तो देखो यहाँ पे कैसे मैं दिखा रही हूँ, सभी लाइट्स ऑफ़ करके दिखा रही हूँ। उतना ज़्यादा लाइट हमें नहीं मिलता है, लेकिन व्लॉगिंग के लिए वगैरह अगर आप यूज़ करते हो तो कोई बात नहीं, अच्छा है। व्लॉगिंग के लिए तो आप यूज़ कर सकते हो, देख सकते हो मेरे हाथ पे मैं लाइट मार रही हूँ तो कैसा दिख रहा है। एंड अब ये हो चुका है, अब बारी है हमारी माइक की। तो अब माइक भी सेम वैसा ही लगाना है जैसे हमने जो लाइट लगाया था, सेम वैसा ही लगाना है। ये रहा केबल, तो इसको भी हमें फ़ोन से कनेक्ट करना है। माइक को फ़ोन से कनेक्ट करना है, तो माइक पहले लगा लेते हैं। सेम जैसा हमने लगाया था वो लाइट, सेम वैसा ही लगाना है। तो ये माइक मैंने जब ऑन करके देखा तो मुझे कुछ ख़ास डिफरेंस नहीं लगा। मैंने विथ माइक और विदाउट माइक रिकॉर्ड करके देखा, लेकिन मुझे इतना कुछ ये माइक वर्किंग है ऐसा बिल्कुल नहीं लगा। तो मुझे लगता है कोई प्रॉब्लम हुई होगी मेरे में, मतलब मेरा माइक जो है उसमें प्रॉब्लम हुई होगी, पता नहीं सभी में ऐसा होता है, ये शो के लिए दिया है या कुछ मुझे नहीं पता। तो मैंने यहाँ पे फ़ोन लिया है, फ़ोन को यहाँ पे हम होल्डर पे लग रख लेते हैं। एंड ये हुआ हमारा recording का सेटअप। अगर आप बैठ के व्लॉगिंग करते हो, मतलब बैठ के कोई वीडियो बनाते हो तो आपके लिए बहुत अच्छा है। अब मैं हाईली रिकमेंड नहीं करूँगी क्योंकि मुझे इससे अच्छा तो मैंने जो पहला वाला लिया था वही मुझे अच्छा लगा। ये मुझे कुछ इतना ख़ास नहीं लगा। मैंने मैंने जैसे लाया उसका उसका जो पूरा माइक का लाइट का देखा तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। एंड इसका हाइट भी नहीं बढ़ा सकते, तो मुझे ये लगा कि ये जो बैठ के वीडियोस बनाते हैं उनके लिए अच्छा है, लेकिन ऐसे घूम फिर के जो भी वीडियोस बनाते हैं उसके लिए मुझे लगता है ये इतना ज़्यादा अच्छा नहीं होगा। तो मैंने इसको तुरंत रिटर्न कर दिया है। तो अगर आप बैठ के वीडियोस बनाते हो, मेकअप वीडियोस वगैरह आप अगर बनाते हो बैठ के, तो आपके लिए अच्छा है, लेकिन किचन के लिए मैं रेकमेंड नहीं करूँगी। किचन में तो हाई हाइट वाला चाहिए, तो इसमें उतना ज़्यादा हाइट नहीं होता है। बाकी बेंड वेंड करता है, लेकिन रोटेट भी नहीं करता अच्छे से, तो मुझे उतना पसंद नहीं आया। स्पेशली माइक जो है मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। लाइट ओके ओके सा था, होल्डर भी ओके ओके सा था, लेकिन इसका हाइट जो है वो बढ़ता नहीं है। मतलब हमें हाइट जो हाइट का थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है, बाकी बेंड होता है कोई बात नहीं, लेकिन मुझे इसका माइक का थोड़ा सा प्रॉब्लम लगा। एंड या अगर अगर आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर लीजिएगा, लेकिन मैं हाईली प्रेफरेबल नहीं हूँ, मतलब रेकमेंड नहीं करूँगी मैं आपको। तो मेरे पास एक रिंग लाइट है, उसका भी अगर आपको रिव्यू चाहिए होगा तो बता दीजिए कमेंट बॉक्स में। तो ये रही मेरी पहली वाली सेल्फी स्टिक, ये मुझे काफ़ी अच्छी लगी व्लॉगिंग के लिए और सभी चीज़ों के लिए। और ये क्यों अच्छी लगी है वो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो में बता दिया है।
पहले भी मैंने पोस्ट कर दिया है, उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। गाइस कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताना देना and do subscribe to my channel, like share and comment down. Bye bye.